Small thinking versus big thinking. कुछ लोगों की सोच इतनी छोटी होती है कि उसके अंदर उनका दायरा, उनका करना वो उतना ही हो सकता है क्योंकि उनकी सोच ही उतनी है। तो मैं कहता हूं सोच बड़ी करो, लेकिन कदम छोटे छोटे लेंगे, कदम छोटे छोटे लेंगे। ऐसा नहीं कि डायरेक्ट क्लाउड के ऊपर कदम रखना है या पहाड़ के ऊपर एक कदम से चढ़ना है। हाँ, तो वो तो ख्याली दुनिया के अंदर वो भी हारने वाली बात है। तो बड़े गोल्स होंगे, कदम छोटे छोटे लेंगे, प्लानिंग छोटी छोटी करके आगे बढ़ेंगे, लेकिन बड़े गोल्स तो हो। क्योंकि असल बात क्या है, अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया वलैसा लिल इंसानी इल्ला मा सआ, कि इंसान को वही मिलने वाला जिस चीज की वो खुद कोशिश करेगा। जो तुम कोशिश करोगे वही मिलने वाला है। अब तुम्हारी कोशिश इतनी है, इतना मिलेगा तुम्हें। और अगर तुम्हारी कोशिश है कि मैं कुछ बड़ा करूं तो अल्लाह ताला की मदद रहेगी। तुम बड़ा गोल बनाओ, उसके लिए स्टेप्स रखो, उसकी प्लानिंग करो अच्छी तरह से, उसके लिए आगे बढ़ो अच्छी तरह से। लेकिन हमें क्या करना चाहिए, स्मॉल स्मॉल स्टेप्स लेके बड़ी चीज में जाना चाहिए, यानी कि बड़ा गोल हो हमारे सामने, बड़ा गोल हो। तो जैसे मिसाल के तौर पर आपको एक चीज कर रहे हो अच्छी, उसको और बड़ा सोचो, आज नहीं पांच कदम आगे। देखो, आपको पता है जब कोई अच्छी चीज सोचते हैं ना, एक चीज तभी मिल जाती है, वो है कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब एक शख्स एक नेक काम करने का इरादा करता है तो उसे एक नेकी उसकी लिख दी जाती है। वो कर ले तो कम से कम दस गुना मिलेगी, लेकिन सोचने पर ही एक नेकी मिल जाती है। तो यहाँ पे पॉजिटिव थिंकिंग मिलती है कि किस तरह से कि आदमी सोचे मैं ये काम करूंगा इंशाअल्लाह, एक दिन करूंगा इंशाअल्लाह। एक नियत तो करो कि मैं अच्छा काम करूंगा, मैं ऐसा करूंगा, मैं ये चीज करूंगा। बाहर निकलो भाई। बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम क्या है ना, सिर्फ उनके अंदर एक चीज होती है उनकी लाइफ में, मैं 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 खुद। और ज्यादा से ज्यादा कुछ लोग है ना, मैं से आगे बढ़ के अपनी फैमिली तक सोच लेते हैं, लेकिन सोसाइटी तक सोचने वाले बहुत कम लोग होते हैं। तो अपने अंदर एक सोच पैदा करें कि नहीं, मैं करना चाहता हूं, मैं करना चाहता हूं।